हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में फ्रेंड्स। तो आज के इस वीडियो में मैं फिर लेकर आ गई हूँ short hair में जो है एक खूबसूरत सा तीन hairstyle. तो ये वीडियो जो है पूरी तरीके से girls के लिए डेडिकेटेड है। तो जिनके बाल जो है मेरी तरह छोटे हैं, जिन जिन girls के बाल मेरी तरह छोटे हैं और वो परेशान हैं कि किस कौन सी hairstyle करें, और स्पेशली समर्स में, क्योंकि समर्स में बालों को ज़्यादा देर तक खुला छोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि इस तरीके से गले में जो है चिपकता रहता है तो बहुत ही ज़्यादा इरिटेशन होती है। तो समर्स में हम लोग कौन सी hairstyle करें जो कि हमारे लुक को भी खूबसूरत लगे, स्टाइलिश लगे और हमारे लिए कंफर्टेबल भी हो। और आज मैं जो hairstyle करने वाली हूँ इसे वुमन भी कर सकती हैं, जिनके फेस पे ये hairstyle सूट करे तो आप लोग ट्राई कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सो फ्रेंड्स, वीडियो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ short hair में short hair से रिलेटेड मैंने कई सारे वीडियोस अपने चैनल पे जो है शेयर कर रखे हैं। अगर आप अभी तक आप लोगों ने जो है अब उन वीडियोस को नहीं देखा है, चेक नहीं किया है, तो मैं उन सारे वीडियोस के लिंक या तो ऊपर यहीं कहीं आई बटन में दे दूँगी एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगा वीडियो के, और वीडियो का डिस्क्रिप्शन में भी मैं उन सारे लिंक को डाल दूंगी। तो आप किसी के भी थ्रू उन वीडियो तक जा सकते हैं, उन वीडियो को देख लिंक शेयर किए हैं, आप किसी के भी थ्रू जाकर उन वीडियोस तक आप आसानी से पहुंच सकते हैं, उनको वॉच करिए।
तो मैंने जो सकते हैं।
और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वो सारे hairstyle बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। और अगर ज़रा सा भी आप लोगों को लगा हो कि आपकी हेल्प हुई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियोस आगे देख सकें। और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। सो फ्रेंड्स, वीडियो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अपने बालों में अच्छे से कॉम्ब कर लिया और पीछे से मेरे बालों की लेंथ आप देख सकते हैं। इसमें कटिंग हुई है, स्टेप पर कटिंग हुई है और लेंथ लगभग शोल्डर लेंथ है। तो आज जो हम जो फर्स्ट hairstyle बना रहे हैं वो हाई पोनी की है। तो यहाँ पे मैंने जो तीनों hairstyle बनाए हैं वो सभी हाई पोनी की है, क्योंकि गर्मियों को ध्यान में रखते हुए मैंने ये hairstyle बनाया है। तो आप girls और वुमन भी इसको ट्राई कर सकती हैं। girls के लिए तो ये बेस्ट है ही है, लेकिन अगर जो वुमन ट्राई करना चाहती हैं वो भी ट्राई कर सकती हैं। तो यहाँ मैंने एक हाई पोनी बना ली है। इसमें कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, बस ये बहुत ही ज़्यादा ये इजी है, बस हाई पोनी कर लेना है आपको और कुछ भी नहीं। और हल्के से जो बाल मेरे चिपके हुए थे उनको धीरे धीरे करके पकड़ के पीछे से और हल्के से मैं उनको उठा रही हूँ ताकि वो हल्के से फूले फूले लगे।
सो, इनको आप अगर के पास जो है इस तरीके का बैंड है और बहुत ही स्टाइलिश बैंड आजकल मार्केट में आते हैं, ऑनलाइन भी और लोकल स्टोर में भी आप लोग देखें आपके मार्केट में तो बहुत सारे जो है बैंड अवेलेबल हैं, जैसे बो वाले आते हैं या बहुत ही स्टाइलिश बैंड अवेलेबल हैं, तो आप उनको जितना भी स्टाइलिश लगाएंगे वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो मेरे पास फ़िलहाल यही बैंड था तो मैंने यही यूज़ कर लिया है, लेकिन इसमें आप जितना भी स्टाइलिश बैंड यूज़ करें वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, स्पेशली जो बो वाले आते हैं बैंड वो। और कुछ इस तरीके से मैंने हल्के हल्के बाल साइड साइड से निकाल लिए हैं ताकि जो और भी ज़्यादा ये लुक स्टाइलिश लगे। तो ये girls के लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है और जो college जाती हैं girls उनके लिए है, school girls के लिए भी ये भी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है फ्रेंड्स। तो आप कहीं भी छोटे मोटे फंक्शन में भी इसको ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप पीछे से आपके बाल निकल रहे हों तो इस तरीके का पिन आप ले सकते हैं और थोड़ा टक कर लीजिए ताकि जो है पीछे के बाल आपके सिक्योर रहें, क्योंकि ये छोटा छोटे बाल हैं तो पीछे से जाहिर सी बात है कि जो छोटे बाल होंगे वो निकलेंगे ही। तो यहाँ मैंने साइड साइड से बाल निकाल लिए। अब इनको एक लुक और देती हैं इसी hairstyle में। अगर आपको इसमें मैसी बन बनाना है तो आपको करना क्या है, बस बालों को पकड़ के धीरे धीरे खींचते जाना है, खींचते जाना है, वो अपने आप मैसी बनते जाएंगे। अभी मैंने आप लोगों को शो किया है इसी इस तरीके से। तो यहाँ मैंने बालों को पीछे से पकड़ के और उनको ऐसे ऐसे करके करते जाना है ताकि एक मैसी लुक आए। और पीछे से ए, पीछे जो है एक बॉबी पिन से भी हम लोग टक कर लेंगे ताकि जो है बाल जो है सिक्योर रहें, निकले ना। और इनको ऐसे ऐसे करते जाना है। ये हो गया मेरा मैसी लुक हो गया इसी बालों में, इसी hairstyle में, एक ही hairstyle में दो तरीके के हो गए हैं। तो यहाँ मैंने पीछे से सिक्योर कर लिया है और आगे से कुछ बाल को निकाल लिया है। सो friends, ये हो गया था मेरा पहला hairstyle. अब सेकंड hairstyle की तरफ बढ़ते हैं, उसको भी हम लोग हाई पोनी पे ही बनाएंगे। तो यहाँ सेकंड hairstyle में हम लोग बना रहे हैं एक हाई बन जो कि विदाउट डोनट है, बिना कोई डोनट या किसी टूल का यूज़ किए हम लोग आज बनाएंगे एक हाई बन। तो इस तरीके से मैंने पोनी को बना लिया है बैंड की हेल्प से, और टाइट थोड़ा बैंड बांधेंगे, ढीली नहीं रहनी चाहिए, आप टाइट होनी चाहिए। और उसके बाद से पतला सा ये वाला बैंड मैंने लिया है। तो यहाँ पे बहुत ही बारीक पतला आपको लेना है बैंड, और जो बाल का जो नीचे वाला पार्ट है उनमें कुछ इस तरीके से आपको इन बालों को टक कर लेना है और फिर नीचे की तरफ ऐसे मोड़ते जाना है, मोड़ते जाना है अंदर की तरफ, और साइड के दोनों बाल को मिला के फिर हम एक छोटे क्लेचर से टक कर लेंगे। सो friends, ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने दोनों साइड के बालों को मिला के और छोटा वाला क्लेचर था, बहुत ही छोटा वाला, उनको इस तरीके से टक कर लिया। और थोड़े बड़े थोड़े से बाल जो है छोटे मोटे जो इधर उधर निकले रहेंगे वो खूबसूरत ही लगेगा। और इनमें से भी हम आगे की तरफ से कुछ हल्के से बाल निकालेंगे जो कि लुक को बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनाते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए पीछे से मेरा हो गया एक नया हाई बन।
और कैसा लगा आप लोगों को बताइएगा ज़रूर। और मेरे अदर वीडियो भी चेक करिए फ्रेंड्स, उसमें बहुत सारे छोटे बालों से रिलेटेड मैंने वीडियो शेयर किए हैं। तो आई बटन और या एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन ज़रूर आप लोग चेक करिया करिए, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में सारे वीडियोस के लिंक रहते हैं। फ्रेंड्स अब चलिए थर्ड hairstyle की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ मैंने आगे से थोड़े से बाल लिए हैं, उनको दो सेक्शन में डिवाइड कर लिया है और कुछ इस तरीके से क्रिस क्रॉस करके बालों को एक के ऊपर एक रखा है और एक तरफ के बाल दूसरी तरफ, दूसरी बाल दूसरी साइड के बाल दूसरी तरफ, और इस तरीके से फ्रेंच लुक देंगे। बस आप लोग वीडियो देखते जाइए, आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ मैंने अपने सामने के जो बाल थे उनको कुछ इस तरीके से फ्रेंच लुक दे दिया है। अब उसको टिक टैक वाली जो पिन होती है उसे टक कर लिया है और साइड के बाल को अच्छे से कॉम करेंगे और इसमें बनाएंगे हम लोग एक हाई पोनी। और ये इयररिंग मेरी इतनी बार वीडियो में गिरी है, मैं मैंने बार बार उठाया है इनको। खैर वीडियो में कई बार मैंने इसको एडिट किया था, लेकिन ये लास्ट क्लिप रह गई थी तो मैंने कहा छोड़ो कोई बात नहीं। और यहाँ अब लोग हम लोग बनाएंगे जो इसमें हाई पोनी। तो टाइट जो है बैंड लेके खूब टाइट इसको हम लोग टाई कर लेंगे बालों को ताकि निकले ना, और कुछ इस तरीके से बालों को फैला लेंगे। अब इसमें हम लोग जो है जो आपके पास जो भी फैंसी बैंड है आप लोग लगा सकते हैं। तो अगेन मैंने ये बैंड ले लिया है, वैसे ये इतना ज़्यादा फैंसी नहीं है, आपके पास जितना भी फैंसी हो वो आप ले सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा फ्रेंड्स। और थोड़ा सा इस लुक को और स्टाइलिश लगने के लिए हमने यहाँ साइड साइड से बालों को निकाल लिया है ताकि इसका लुक और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। तो ये जो है hairstyle ये girls के लिए तो है ही है, लेकिन जो स्पोर्ट्स girls हैं उनके लिए बेस्ट है फ्रेंड्स, क्योंकि आगे के बाल टाई रहेंगे तो उनके लिए जो है बेस्ट रहेगा ताकि स्पोर्ट्स में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। वैसे ये आप इसे किसी भी पार्टी फंक्शन में भी आप अपने इस, इस लुक को क्रिएट कर सकती हैं, बट तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और ये देखिए यहाँ मेरे दोनों इयररिंग्स मैंने ये निकाल लिए हैं और इसमें कोई भी पेंच नहीं था। तो यहाँ पे मैंने साइड के बालों को निकाल लिया है और ये लुक मेरा हो गया है रेडी। अब आप लोग बताइए कैसा लगा मेरा ये hairstyle. ज़रा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। और पीछे के जो बाल हैं अगर छोटे हों तो अगेन उसी तरीके से पिन से टक कर लीजिए ताकि बाल सिक्योर रहें। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय, और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स।